नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. दोस्तों, अब तक तो आपको पता चल ही गया है कि शाहरुख खान विद Rajkumar Hirani नई फिल्म डंकी का अनाउंसमेंट हो चुका है। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में मैं बात करूंगा उस फिल्म से जुड़े कुछ खबरों के बारे में और साथ ही मैं बात करूंगा कि ये अनाउंसमेंट टीजर जो है वो कितना बढ़िया था। और इस वीडियो के अंदर में मैं और भी बात करूंगा जो रणवीर सिंह की अपकमिंग मूवी है जयेशभाई जोरदार, उस मूवी की ट्रेलर के बारे में जो आज ही रिलीज हुआ है और फिल्म जो है वो थर्टीन ऑफ मई को रिलीज होगी। दोस्तों, शाहरुख खान Rajkumar Hirani बहुत दिनों से ये लोग बात कर रहे थे आपस में। इवन मुन्ना भाई एमबीबीएस का जो कैरेक्टर है वो भी शाहरुख खान को मद्देनजर लिखा गया था, बाद में शाहरुख ने उसका स्क्रिप्ट करेक्शन भी किया था, लेकिन फाइनली इन दोनों का काम हो नहीं पाया है। लेकिन वो फाइनली हो रहा है। फिल्म का नाम है डंकी और जो रिलीज करेगा दिसंबर 2023 में क्रिसमस टाइम पे। तो एक चीज़ तो तय है कि इसका जो क्लैश है वो बड़े मियाँ छोटे मियाँ के साथ होना ही है। अक्षय कुमार की फिल्म है। देखिए, Rajkumar Hirani का फिल्म में जो है रोमांस, कॉमेडी, ये सारी चीज़ें जो है इमोशंस वो तो रहेगी और उसका पुष्टि जो है Rajkumar Hirani खुद इस अनाउंसमेंट वीडियो में करते हैं, जो काफ़ी अनोखा तरीके से होता है कि शाहरुख खान एक रोल मांगने के लिए Rajkumar Hirani के पास पहुंचे हैं उनके ऑफिस में और सारे पोस्टर्स वगैरह देख के बोल रहे हैं कितना बढ़िया बढ़िया लाइफ चेंजिंग रोल लोगों को मिला है, फॉर एग्जाम्पल संजू, मुन्ना भाई एमबीबीएस या फिर मान लीजिए पीके, लेकिन ऐसा रोल मुझे जो है वो ऑफर नहीं की जाती है। तभी Rajkumar Hirani बोलते हैं कि नहीं, आपके लिए भी ऑफर है, आपके लिए भी एक रोल है जो मैंने सोचा है। उस रोल के अंदर में बहुत कुछ चीज़ें रहेंगी, रोमांस रहेगी, लेकिन हाथ इतना मत फैलाइए, वो थोड़ा छोटा फैलाना पड़ेगा। तो दोस्तों, बहुत ही अनोखी तरीके से इस फिल्म का अनाउंसमेंट जो हुई है और अटकलें जो लगाई जा रही थी कि इस फिल्म में शाहरुख खान का लुक क्या होगा, दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अभी जो रिसेंट इफ्तार पार्टीज में शाहरुख खान जा रहे हैं और साथ ही में वो ये भी बता रहे हैं कि इस फिल्म का शूटिंग भी चालू हो गया है मुंबई की फिल्म सिटी के अंदर, पंजाब का एक सेट जो है वहां पे बनाया गया है। तो इसका मतलब ये है कि shahrukhkhan without ponytail and without beard इस फिल्म के अंदर में दिखेंगे। अब फाइनल लुक क्या होगा तो लुक रिवील के बाद ही पता चलेगा। तो आपके साथ मैं भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ इस फिल्म के लिए। और इसी के साथ और एक फिल्म का भी खबर आपको दूंगा जिसका ट्रेलर आज रिलीज हुआ है, जयेशभाई जोरदार, और जो रणवीर सिंह की अपकमिंग मूवी है। और ये जो मूवी है, इस मूवी के अंदर में रणवीर सिंह के साथ साथ दिखेंगे शालिनी पांडे और साथ में दिखेंगे बोमन ईरानी। तो दोस्तों, ये फिल्म जो है एक सोशल ड्रामा है। देखिए, हमारे इंडिया में बहुत सारी समस्याएं हैं जिसमें शिक्षा है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये और एक अहम मुद्दा है जहाँ पे लड़की होने से बच्चे को अपने माँ के कोख में ही मार दिया जाता है। तो ये जो चीज़ें हैं, इस चीज़ के ऊपर एक सोशल मैसेज वाला फिल्म है और बहुत अच्छा लग रहा है देखने में कि रणवीर सिंह जैसे स्टार ऐसी फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे इस फिल्म में रणवीर सिंह का वो ग्लैम वाला लुक या ग्लैम वाला वो टसन, वो वाला चीज़ जो है वो नहीं दिख रहे हैं। एकदम सिंपल, एकदम सादा लड़का जो अपने पिताजी के कहने से उठता है बैठता है, ऐसा एक किरदार वो प्ले कर रहे हैं। रणवीर सिंह के पापा के किरदार जो है यहाँ पे बोमन ईरानी प्ले कर रहे हैं और वो भी वो ग्राम के मुखिया है और काफ़ी बढ़िया उनका जो है लुक्स वगैरह जो है काफ़ी अच्छा तरीके से सेट की गई है। लेकिन उनसे लड़ते हुए, उनसे भा, मतलब भागते हुए वो अपनी बीवी को, जिसका एक बच्ची होने वाली है और जो मतलब पहले से ही डिटेक्ट की गई है कि वो लड़की ही होगी, तो उसको बचाने के लिए उनका जो है भागना वो चालू होता है। ट्रेलर का एक अच्छी बात यह है कि ट्रेलर के अंदर में जो पहला दो मिनट लगभग का जो टाइम है उसमें आपको ये एक सोशल कॉमेडी ड्रामा ही लगेगा, लेकिन आखिर आखिर का 20-30 सेकंड का जो पोर्शन है उस पोर्शन में इस फिल्म में कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स जो होने वाला है उसका एक हल्का सा झलक जो है वो दिखाया गया है। Overall Ranveer Singh looks different and he loves experimenting in his films, तो ये भी लग रहा है यहाँ पे कि ये भी होने वाला है। और साथ ही में मैं और एक चीज़ कहूँगा इस ट्रेलर के बारे में कि कहानी बहुत ज़्यादा इसमें जो है एक्सप्लेन कर दी गई है, आपको लगभग फिल्म जो है वो पता चल चुकी है कि फिल्म कैसा होने वाला है। तो ये एक जो है मुझे नेगेटिव चीज़ लगा इस ट्रेलर के बारे में, बाकी सब तो ठीक है। फिल्म आने वाली है अगला महीने, आपके लिए एक एक्सक्लूसिव रिव्यू इस चैनल में ही आएगा इस फिल्म को लेके, और साथ में अगर मुझे डंकी की कुछ भी और खबर अगर मिलती है तो वो भी वेल इन एडवांस आपसे शेयर करेंगे। दोस्तों चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।